प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मेरे गाँ वखेत का कुछ दिरिश्य दिखाता हूं डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माई फर्स्ट ब्लॉग, लाइफ इन विलेज विद असित कानुन गो मैं आपका अपना दोस्त असित कानुन गो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखते रहिए यह रास्ता मेरे घर से खेत की और जाता है वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक यम शेयर अवशक कर दीजिएगा और यदि आप पहली बार मेरे चेनल पर आये हैं तो कृपया चेनल को सिस्क्राइब करना मत भूलियागा देशी मुर्गी अपने चुजों को दाना चुगा रही है गाउं में मुर्गियां ऐसे ही सतंत रूप से बाहर खंते रहती हैं और अपने चुजों को दाना चुगाते रहती है दोस्तो ये रास्ता सीधा हमारे खेत की और जाता है जादा दूर नहीं है पास ही है अभी आप लोगों को खेत कर नजारा दिखाता हूँ एकदम आनन्द आ जाएगा दोस्तो जीवन में कितना भी तनाव हो, स्ट्रेस हो यदि संभव हो सके तो आप गाउं की तरफ आईए एक बार खेतों की और निकल जाएए यहां की हरी भरी वादियां आपके सारे तनाव को स्ट्रेस को खतम कर आप में ताजगी वश्पूर्ती भर देगी दोस्तो सुबर सुबर उठते ही खेतों की और निकल जाएए ठंडी ठंडी हवा, हरी हरी घास, घास पर ओस की भूंदें इतना आनंद आता है कि वणन करना मुस्किल है खेत के मेड में बहुत साधानी से चलना होता है उबर खाबर, पतले पतले रास्ते, पानी कीचर से सरोबोर, फिर भी आनंदी आता है दोस्तो हरे भरे खेत देखिए आखों को कितना शुकून देती है दोस्तो यह मेड में सोलर पेनल का प्लांट लगा हुआ है इसके यह मोटर चलता है अभी तलाब से पानी खोट में ले जा रहा है ताकि रुपा का काल पुरा हो सके देखिए क्या ही व्यूद है दोस्तो तलाब में पानी हरे भरे मेड, हरे भरे खेत किसान के दिल को बाग बाग कर देता है इसकी एनरजी से किसान दिन भर खेतों में लगे रहते हैं फिर भी उन्हें थकान नहीं होती है अब वापस चलते हैं दोस्तों घर की तरफ इन्हीं गलियों से होकर घर जाना होगा पकान छोस्तों में एच्छों में अवायर ही एन्हीं जोस्तों आफ अलियों से एन्हा हैं具े देता हैं direct to म्हावर में शिर भी जोस्तों में भी बागर यह मेरा मोहला है जहां मेरा घर है इधर इस तरफ बाड़ी और बगीचा है जिसे आप पहले मेरे वीडियो में देख चुके हैं dear friends this is my first blog please subscribe like and share the video also please press bell icon button so that my next video can reach you easily thanks